नमस्कार मैं हूँ अन्पमनूप आप देख रहे हैं दख़वरदार नूज अगर आप घूमने के सौकीन हैं तो आज हम एक ऐसी जगह के बारे में आपको बताने जा रहे हैं भारती पुरातत्य विभाग के द्वारा संदक्षित तो है लेकिन एक खास बात है यहां पे आपने देखा होगा सारी की सारी संदक्षित जगहों के आसपास पुरातत्य विभाग का आफिस होता है लेकिन ये इतनी खदरनाग जगह है जहां पर कोई भी आफिस पुरातत्य विभाग का नहीं है बलकि इस जगह से कुछ किलोमीटर की दूरी पर पुरातत्य विभाग में आफिस बनाया हुआ है हम बात कर रहे हैं राजस्थान के जैपु के बीच इस्तित प्रसिद किले भान गढ़ के किले की भारत का एक ऐसा किला जहां प्रवेश करने वाले को पहले ही चेताबनी दे दी जाती है कि सूरियोदय से पहले और सूरियोदय के बाद ना फटके नहीं तो आपके साथ कुछ भी भयानक हो सकता है ऐसा सिर्फ भान गढ़ के किले में ही हो सकता है और ऐसा माना जाता है कि भान गढ़ के इस किले के आसपास के छेत्र में भोत प्रेतों का साया, भोत प्रेतों का बशेरा है जब हम भान गढ़ के किले के बारे में बात करते हैं तो इसके बारे में कई कठानक, कई किस्से, कई अंसुनी कहानिया प्रचलित हैं लोग बताते हैं कि रात के समय इस किले में कई तरह की भयाना का वाजे आती है साथ ही यह भी कहा जाता है कि इस किले के अंदर रात में जो भी गया है वह वापस लाओट के कभी नहीं आया सिर्फ कुछ किस्से हैं जिन किस्टों की बात इस कहानी में हम आपके साथ साजा करने वाले हैं बात करते हैं भानगढ़ के आतीत पर तो एक किस्ता जो इस्थानी लोगों के द्वारा पताया जाता है कुछ इस तरह से है कि भानगठ गुरु बालो नाथ स्वारा एक सापित इस्थान है उन्होंने ही इसके मोल निर्माड की अनुमति दे थी लेकिन साथ ही ये चेतावनी भी दी थी कि अगर इस किले की उचाई अधित हो गई और जहां पर मैं तपस्या करता हूँ किले की परचाई उस जगह पर पहुँच गई तो इस किले का पूरा का पूरा अस्तित्व खंडहर में बदल जाएगा और जब भानगठ की राजा अजब सिंग ने गुरु बालो नाथ के इस चेतावनी पर ध्यान नहीं दिया और महल की उचाई बढ़ा दी तो इस साब की बज़े से इस किले का अस्तित्व खतम हो गया वही इस बारे में एक दूसरी कहानी भी लोगों के द्वारा बताई जाती है जिसके बारे में कहा जाता है कि इस किले की राजकुमारी रत्नावती की शुन्दरता पूरे राजपूताना इतिहास में अधुते थी अधुत्ती जब वो बड़ी हुई विवाह योग हो गई तुसे जगह जगह से विवाह के प्रस्तावाने लगे और ऐसे ही एक दिन एक तांत्रिक की नजर रादी रत्नावती के ऊपर पड़ी और जब रादी रत्नावती को तांत्रिक ने देखा तो उसने अपने तंत्र मंत्र का दुरपयोग करते हुए कई तांत्रिक विद्याएं सीखी और हर हाल में रानी रत्नाबती को अपनी तरफ आकर सित करने का प्रयास किया और इसी के तहट राजकुमारी रत्नाबती पर वह गहरी निगाह रखने लगा एक दिन की बात है तांत्रिक ने देखा कि राजकुमारी का नौकर राजकुमारी के लिए बाजार से इत्र खरीद रहा था तो तांत्रिक ने धोखे से उस इत्र में अपने जादू टोने का प्रयोग कर दिया लेकिन राजकुमारी की एक विश्वास पात्र ने तांत्रिक को ऐसा करते हुए देख लिया और राजकुमारी को इस बारे में उसने बता दिया राजकुमारी ने उस इत्र की बोतल को एक चटान पे रखा और तांत्रिक को मारने के लेक पत्थर लुड़का दिया लेकिन मरने से पहले उस तांतरिक ने सारे के सारे भानगड़ के किले को नश्ट होने का च्राव दे दिया और उसका च्राव सत्त्साबित हो गया ये सारी कहानिया मिधक हो सकती हैं लेकिन प्रत्यक्ष दर्शियों की अनुसार रोगिते खड़े कर देने वाली हैं कुछ लोगों ने तो सैनिकों की पूरी एक टोली के चलने की आवाज उनके बस्त्रों की आवाज और अश्र सस्त्रों के खनकने की आवाजे भी वहां सुनी है भानगड के किले को भारत के सबसे डरावने इस्थानों में से एक माना जाता है इसलिए यहां घूमने से पहले मत भूलिएगा कि एक भूतिया किला है कोई परियटन इस्थल नहीं है भानगड के किले के परिसर में भूतिया अनुभबों और घटनाओं के डर की बजह से ही अब सारे गाउ इस किले से बहुत दूर हो गए है हर कोई इस किले को भूतिया बताता है और अकेला इस किले में जाने से दिन में भी डरता है हर किसी को बस यही डर रहता है भानगड किले के भीतर क्या है तो ये था भानगर से जुड़ा हुआ किस्सा ऐसे ही किसी दूसरे किले की किसी एतिहासिक जगह की कहानी आपको हम बताएंगे अपने अगले एपिसोट में तो देखते रहिए दखवरदार नुज नमस्कार धन्यवाद